नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसे खिलाड़ी को लेकर आए हैं जिसने भारतीय cricket का नाम आईपीएल में गर्व से ऊंचा कर दिया था। जी हाँ दोस्तों, ये वही खिलाड़ी है जिसने 2009 में शतक जड़कर पहले भारतीय बन गया था जिसने आईपीएल में शतक जड़ा था। अब आप समझ ही गए होंगे हम बात कर रहे हैं Manish Pandey की, जिन्होंने आईपीएल में तिहत्तर गेंदों में 114 रन बनाकर इतिहास रच दिया था। तो आज हम जानेंगे Manish Pandey के जीवन के बारे में। तो अगर आप Manish Pandey को पसंद करते हैं तो वीडियो को कर लीजिएगा लाइक और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि आपको ऐसी नई वीडियो देखने को मिल सके। Manish Pandey का जन्म 10 सितंबर उन्नीस सौ नवासी को नैनीताल जिले में हुआ था, जो कि उत्तराखंड में है। उनके पिताजी का नाम कृष्णानंद Pandey है। Manish Pandey के पिताजी भारतीय सेना में थे। Manish Pandey बताते हैं कि इन्होंने cricket कक्षा तीन से ही खेलना शुरू कर दिया था। Manish Pandey ने अपनी पढ़ाई नासिक में स्थित केंद्रीय विद्यालय से पूरी की थी। उसके बाद इन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई जम्मू यूनिवर्सिटी से पूरी की। Manish Pandey के करियर की बात की जाए तो Manish Pandey एक मध्यम क्रम बल्लेबाज है। इन्होंने अपने प्रदर्शन की बदौलत कई मुकाम हासिल किए हैं। 2008 में under 19 world cup team India ने जीता था, इसमें Manish Pandey भी थे। इसी वर्ल्ड कप सीरीज में अच्छे प्रदर्शन की वजह से Manish Pandey लोगों की नज़र में चढ़ गए और उसी की बदौलत रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की टीम ने इन्हें आईपीएल में खरीद लिया। ये आईपीएल Manish Pandey के लिए बहुत बड़ा साबित हुआ और इन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। इन्होंने एक मैच में 35 गेंदों पर 48 रन बनाकर अपनी टीम को जिताया, जिससे उनकी टीम आईपीएल के फाइनल में पहुंच गई थी। आईपीएल में बनाए शतक ने Manish को एक स्टार बल्लेबाज बना दिया और इस शतक की वजह से इन्होंने खूब सुखियां बटोरी थी। अब उनके अंतर्राष्ट्रीय करियर की बात की जाए तो Manish Pandey को अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर की शुरुआत करने का मौका जिम्बाब्वे के खिलाफ मिला। इन्होंने 14 जुलाई 2015 को जिम्बाब्वे के खिलाफ अपना पहला ओडीआई मैच खेला। Manish ने इस मैच में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया।
इन्होंने इस मैच में इकहत्तर रन बनाए, जो कि तब तब इंडिया की मैच की स्थिति बहुत काफ़ी नाजुक थी। Manish ने केदार जाधव के साथ मिलकर अच्छी साझेदारी की, जो 114 रन की थी। Manish को 2016 में एक और मौका मिला जब टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया जा रही थी। इंडिया के इस दौरे में Manish Pandey को सिडनी में खेलने का मौका मिला, जिसमें इन्होंने शानदार शतक जड़ा। इस मैच में Manish ने 104 रन की पारी खेली। इस पारी की बदौलत इंडियन टीम ने ये मैच जीतने में कामयाब रही। दोस्तों, आज हमने जाना Manish Pandey के बारे में। दोस्तों, अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ऐसे नए वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।